First rule of Fight Club, Tyler भैया ने क्या कहा था? You do not talk about Fight Club. But आज मजबूर कर दिया भैया तुम लोगों ने हमें Fight Club की philosophy के बारे में बात करने की। टाइलर भैया बुरा मत मानिएगा, हम हम आपके Fight Club के बारे में नहीं बात कर रहे, बट आपकी philosophy के बारे में ज़रूर बात करेंगे। तो वीडियो इंटरेस्टिंग और मज़ेदार काफ़ी होने वाला है, पूरी philosophy खोल के रख दूंगा किताब की तरह तुम्हारे सामने। भैया Fight Club, भाई साहब Fight Club की philosophy लाओ, Fight Club की philosophy लाओ, सबसे ज़्यादा लाइक्स। वैसे तो एकेडमिक चैनल है, बट यहाँ पे हम आज सबको सब कुछ देने की कोशिश करेंगे, चाहे तुम्हें philosophy के बारे में कुछ आइडिया है या नहीं है, दोनों के लिए यहाँ पे है the ultimate रामबाण ऑफ Fight Club philosophy. लंबा होने वाला है लेक्चर, सीरियस हो तभी पूरा देखना हो, ये क्लिक करके चले मत जाना भाई, रिटेंशन तो ख़राब होती है और लोगों तक वीडियो नहीं पहुंचता। खोला है वीडियो, लाइक ठोक के चले जाओ, थोड़ा रेस्ट वेस्ट कर लो, उसके बाद रात में देखना आराम से। टाइम स्टैम्प्स डाल दिए, स्किप करना है स्किप कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं बता दूं कि क्या कॉन्सेप्ट है इन वीडियोस का, लॉन्ग फॉर्म फॉर्मेट वीडियोस का। कमेंट में डालो क्या पसंदीदा वीडियो है, क्या चाहिए तुम्हें, किस तरीके की philosophy पे देखना है। अब मूवीज से रिलेटेड और मत डालना, मैं मूवी रिव्यूअर नहीं बनना चाहता, philosophy रिलेटेड क्या चाहिए डालो, जिस पे सबसे ज़्यादा लाइक्स होंगे, जिस कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक्स होंगे उस पर हम वीडियो बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि किसी ने कमेंट आपका पहले से कर दिया, उस पर लाइक ज़्यादा है, या आपको भी वो चाहिए, वो वीडियो चाहिए, तो उस पर लाइक कर दो जाके, राइट। अब हम बात करेंगे कि भाई Fight Club में असल में philosophy है क्या। अब फाइट philosophy की दुनिया में या मूवीज़ की दुनिया में कह लेते हैं, philosophy की दुनिया तो नहीं, मूवीज़ की दुनिया में Fight Club को एक बहुत तगड़ा बेंचमार्क माना जाता है। यूट्यूबर्स उसके ऊपर वीडियोस बनाते हैं सेल्फ हेल्प रिलेटेड और बहुत ज़्यादा कि self development related, psychological movie कहा जाता है, बट रैदर एक साइकोलॉजिकल मूवी, उसमें एक फिलोसफिकल एस्पेक्ट भी है, क्योंकि साइकोलॉजी philosophy से ही निकलती है कहीं ना कहीं। जिसको नहीं पता philosophy के बारे में, माँ है philosophy हर सब्जेक्ट्स की, right. The love for wisdom, philosophia, ठीक है। अब क्या है, सिंपल सा सीन हम आपको ये बताते हैं कि हम लोग एक टाइमलाइन लेके चलेंगे। यहाँ पे लैपटॉप है, उसके ऊपर नोट्स हैं, उसके हिसाब से हम लोग चलेंगे। सबसे पहली चीज़ आती है हमारी, मूवी में घुसने से पहले वो सब छोड़ दो भैया, क्या चल रहा है, कौन किसको कहाँ पीट रहा है। सबसे पहला अंडरस्टैंडिंग द नरेटर। तुम एक चीज नोटिस करना कि मूवी में जो एडवर्ड नॉर्टन का कैरेक्टर है उसमें उसका नाम नहीं बताया गया, बस the narrator है वो। वो एक अपने में ही बहुत तगड़ी चीज है। अब नरेटर की क्या क्या बताते हैं, क्या philosophy, नरेटर की क्या क्या खूबियां हैं, नरेटर की ये खूबियां हैं कि भाई इंसोम्निया उसको, ठीक है, नाइदर स्टेज अवेक और nor can sleep due to moving in different time zones, ठीक है, तो ना सो पाता ना उठ पाता। अब इसमें ही एक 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 philosophy छुपी हुई है कि हम लोग इतनी एक्टिविटीज़ करते हैं अपनी ज़िंदगी में, इतनी एक्टिविटीज़ करते हैं कि अपनी ज़िंदगी में क्लैरिटी नहीं ला पाते, समझ नहीं पाते कि ये सही है या ये गलत है। जैसे इंसोम्निया, ना जग पा रहे हैं भैया, ना सो पा रहे हैं भैया, बीच में अटके हुए हैं, पता नहीं, बस चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। आगे बात करते चलेंगे। अब क्या है, मूवी एडवर्ड नॉर्टन के वॉइड से क्रिएट होती है, वॉइड से स्टार्ट होती है, क्योंकि उसका द नरेटर है, कोई नाम नहीं है, एनोनिमस है वो। बाद में टाइलर डर्डन जो नाम पड़ा पड़ा, अभी कोई नाम नहीं है उसका, खाली वो ऐसा ही है जैसे ब्लैंक कैनवस होता है, पेंटिंग करते हैं ना, ब्लैंक कैनवस है, उसके ऊपर भैया जो रंग नहर हो, औरत बनाओ, आदमी बनाओ, पेड़ बनाओ, पत्ते बनाओ, पौधे बनाओ, बाल बनाओ, कुछ भी बनाओ, खाली कैनवस है। तुम्हें उस खाली कैनवस को मीनिंग देना है। जब तक उस कैनवस के ऊपर, जब तक उस नोटबुक के ऊपर जहां भी तुम पेंट करना चाहते हो पेंटिंग नहीं डालोगे, तब तक उसमें मीनिंग नहीं निकल के आएगा। ये है एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एग्जिस्टेंशियलिज्म का, अस्तित्ववादों का एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जो एल्बर्ट कामू ने, एक फिलोसोफर थे एल्बर्ट कामू ने, उनको 47 में या फिफ्टी, 57 में शायद वो मिला था, 47 बोल रहा हूँ, 57 में तो शायद उन, उनको नोबेल प्राइज़ मिला था, 57 में नोबेल प्राइज़ मिला एल्बर्ट कामू को लिटरेचर में। तो उन्होंने क्या लिखा, अब मैं क्या करूंगा इस, इस पूरे दौरान मैं फिलोसफर्स की philosophy समझाते हुए चलूंगा, क्योंकि philosophy में आए हो तो भाई वीडियो तो होने वाला है तगड़ा। एल्बर्ट कामू ने एग्जिस्टेंशियलिज्म के कॉन्सेप्ट में एक बहुत तगड़ा कॉन्सेप्ट दिया जिसको बोलते हैं एब्सर्डिज्म। इससे पिछला वीडियो एब्सर्डिज्म पे ही है, जाके देख सकते हो एब्सर्डिज्म पे अगर और देखना है विस्तार से क्या होता है वो, यहाँ मैं ब्रीफ दे दूंगा। सबसे पहली चीज एब्सर्डिटी ऑफ लाइफ। एब्सर्ड मतलब अजीब, अजीब लगना, कोई भी चीज अजीब। जैसे तुम किसी पार्टी में चले गए, है ना, तुम एक पार्टी में चले गए, तुम स्ट्रेट हो और तुम L G B T Q party में चले गए, बहुत कंट्रोवर्शियल टॉपिक छेड़ दिया, बट L G B T Q लोगों की गैदरिंग उसमें चले गए, तो you will feel absurd, तुमको एब्सर्ड लगेगा, उन्हें एब्सर्ड नहीं लगेगा क्योंकि उनकी वो कम्युनिटी है, है ना। ऐसी कोई इंसान मंदिर में चला गया, कोई, अ, क्रिश्चियन मंदिर में चला गया, तो उसको एब्सर्ड लगेगा क्योंकि वो चर्च जाता है। तो ऐसे ही होता है एब्सर्डिटी ऑफ लाइफ। तो उसके ऊपर हम बात करते हैं। Camus argued that life lacks inherent purpose or meaning and a human quest for meaning often leads to frustration and despair, जो कि कैरेक्टर के साथ हो रहा था भाई। एडवर्ड नॉर्टन जो था, एडवर्ड नॉर्टन उनका असली नाम है। क्या हो रहा था कैरेक्टर के साथ कि देखो सिंपल सा सीन ये हो रहा था कि भाई एक मीनिंग ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, एक पर्पस ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं जो कि है नहीं असली में। हम पुकार रहे हैं आसमान में देख के कि भाई कोई हमारी मदद करेगा, कोई हमें बचाएगा, मौत के बाद कुछ होता होगा, असली में कुछ नहीं है, असली में कुछ नहीं है, लेकिन हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। और वही ढूंढने के चक्कर में हमारे अंदर क्या आता है, फ्रस्ट्रेशन आती है, डिस्पेयर आता है, डिप्रेशन आता है, एंग्जाइटी आती है। उसके बारे में इन्होंने बात करी। तो ये हो गया एब्सर्डिटी ऑफ लाइफ कि भाई ढूंढने की कुछ कोशिश कर रहे हैं कोई मीनिंग। इसी में आता है एक रेबिलियन। रेबिलियन मतलब आ, लड़ने की क्षमता किसी भी चीज़ से, रेबेलियस होना कि हम तो नहीं करेंगे भाई। गए कॉलेज में, गए कॉलेज में बोल रहे हैं भाई तुम कॉलेज में हो, और प्रिंसिपल बोल, प्रिंसिपल तो नहीं, डीन बोलता है कि सुबह सुबह प्रेयर होगी भाई कॉलेज में। बोले प्रेयर होगी? भाई स्कूल में थोड़ी हूँ मैं, सब यूनिफॉर्म में आएँगे। स्कूल यूनिफॉर्म में आएँगे? बच्चे हैं क्या हम? भाई काय की यूनिफॉर्म, हम तो रेबेल करेंगे, हम तो मोर्चा उठाएँगे इसके खिलाफ, है ना। तो वो हो गया रेबेलियन। अब इसमें रेबेलियन का मतलब, he advocated for the concept of rebellion where individuals must confront the absurd, absurdity of existence and assert their own values and meaning in the face of an indifferent universe. क्या किया नरेटर ने? क्या किया? अपना मीनिंग देने की कोशिश करी, अपना मीनिंग देने की कोशिश करी। फॉर एग्जाम्पल हम लोग ये देख सकते हैं कि भाई जो नरेटर था वो, अ, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में जाके पार्टिसिपेट करने की कोशिश करता है, भले ही उसको कोई बीमारी नहीं है, ऐसी कोई टर्मिनल इलनेस नहीं है, लेकिन फिर भी वो जाके उसमें पार्टिसिपेट करने की कोशिश करता है कि क्या पता मेरी जो पुकार है, मेरी दर्द की पुकार है, कोई सुन ले और कोई मेरी मदद कर ले, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है। तो ये हो गया रेबेलियन कि एब्जर्डिटी, जो ये अजीब चीज़ है, अजीब जो हो रहा है कि ये हम क्यों कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, उसके खिलाफ एक मोर्चा उठाना, जो कि कैरेक्टर ने किया कि भाई समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है उसकी ज़िंदगी में, ना सो पा रहा, ना जग पा रहा, ना समझ पा रहा अपने को। ज्वाइन करते हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स ज्वाइन करते हैं, चल के लोगों से मिलेंगे, तो एक रेबिलियन क्रिएट किया उसकी एब्जर्ड लाइफ के लिए। फिर है इंडिविजुअल फ्रीडम। फिर कामू ने कहा कि importance of individual freedom and the need to live authentically, making choices and decisions in the face of the absurd. Decision बनाने, चॉइसेस बनाने। जो ना नरेटर है, मैं ये क्रोनोलॉजिकली लेके चल रहा हूँ। सबसे पहले सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का पार्ट बनता है द नरेटर, जो एडवर्ड नॉर्टन का कैरेक्टर है। एडवर्ड नॉर्टन क्या करता है कि भाई इंडिविजुअल फ्रीडम बोलता है कि भाई मेरे पास फ्रीडम है, मैं अपने डिसीजन खुद ले सकता हूँ, मैं एब्जर्ड के खिलाफ लड़ूँगा, आवाज़ उठाऊँगा। तो चलते हैं भाई, पार्टिसिपेट करते हैं, चलते हैं भाई रिलेशनशिप में आते हैं, ठीक है। जो रिलेशनशिप में वो, आ, अपनी जो उसमें गर्लफ्रेंड बनी हुई थी उसके साथ आया, तो रिलेशनशिप में आते हैं। तो सिंपली कामू कह रहे हैं कि भाई देखो ऐसा है कि लाइफ का कोई इनहेरेंट मीनिंग नहीं है, लेकिन तुम ऑथेंटिक रहो, तुम ऑथेंटिक रहो। ऑथेंटिक मतलब तुम, तुम अपने आप से झूठ मत बोलो, तुम जैसे हो वैसे ही रहो, बदलने की कोशिश मत करो। जिसमें बात करी हुई है वहाँ पे फिजिकल, uh, डेथ एंड, uh, मतलब फिजिकल डेथ जो सुसाइड कर लेते हैं कि भाई कोई मीनिंग नहीं है, सुसाइड कर लिया, और दूसरा कोई धर्म को अपना लिया, कोई फिर philosophy को अपना लिया कि भाई फिलोसफिकल स्कूल ऑफ थॉट में चले गए हम। तो कह रहा है वो नहीं करना, जो कि हम आगे देखेंगे। टाइलर डर्डन क्या करता है, जो कि एडवर्ड नॉर्टन है, वो क्या करता है, डूब जाता है पूरी तरीके से अपने कॉन्सेप्ट में, एब्जर्डिटी को पूरी तरीके से वो हावी होने देता है अपने ऊपर, हावी हो जाता है। क्या होता है फिर सबको मूवी में पता ही है, आगे बढ़ते जाते हैं। अब ठीक है, अब क्या होता है, एक वॉइड क्रिएट हो रहा है उस कैरेक्टर की जिंदगी में, द नरेटर या एडवर्ड नॉर्टन की जिंदगी में एक वॉइड क्रिएट हो रहा है। क्यों? क्योंकि रेपिटेशन ऑफ शेड्यूल है जो कि हमारी लाइफ में होता है। सुबह उठे, ऑफिस गए, स्कूल गए, वापस आ गए, सुबह उठे, ऑफिस गए, स्कूल गए, कॉलेज गए, वापस आ गए, खाया पिया, वही रूटीन, वही रूटीन, वही रूटीन। तो वो जब रेपिटेशन बन जाएगा, एक वॉइड क्रिएट हो जाएगा। जैसे हमारे माइंड के लिए जीना एक रेपिटेशन है, सांस, दिल की धड़कनें, खाना पीना रेपिटेशन है। तो हमें लगता है कि असल में तुम्हारी बॉडी मीनिंग है, वो मीनिंग क्या है? इवॉल्व करना। वो मीनिंग क्या है? रिप्रोड्यूस करना। वो मीनिंग है, वो मीनिंग क्या है? कोई ना कोई डिजायर होना, डिजायर ऑफ सर्वाइवल ही होना एटलीस्ट। लेकिन हमारे, हमारा शरीर क्या करता है, उसको वॉइड मान लेता है कि हम तो खाली, हम तो खोखले हैं, हम तो भैया कुछ चाहिए, कोई साथी चाहिए, कोई हॉबी चाहिए, कुछ ना कुछ तो चाहिए। तो उसी वॉइड के बारे में बात हो रही है। अब इससे सपोर्ट ग्रुप्स ढूंढनी शुरू करी, ठीक है, और अपने जो बीमारियां हैं उसके बारे में झूठा बताने लग गया कि मेरे पास, मेरे को ये बीमारी है, मेरे को वो बीमारी है, है ना। जैसे वहाँ पे, वहाँ पे तो लोग टर्मिनल इलनेसेस थे, अपनी स्टोरी शेयर कर रहे थे। तो ये कुछ ऐसा ही है कि जब तुम्हारी ज़िंदगी में वॉइड क्रिएट होता है, एडवर्ड नॉर्टन ने क्या किया, एक, एक, एक सपोर्ट ग्रुप ढूंढा, सफ़र कर रहा था क्योंकि वो अपनी चीज़ों से सफ़र कर रहा था, सपोर्ट ग्रुप ढूंढा, झूठ बोल के उसमें घुस गया, जो कि होता है रिलीजन में होता है, धर्म में होता है। एक बहुत फिलोसफिकल, तगड़ा फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट कि जब तुम एब्जर्डिटी ऑफ वॉइड से, मीनिंगलेसनेस से हिट होते हो तो तुम किसी रिलीजियस कम्युनिटी का पार्ट बन जाते हो। अब यहाँ हम ये डिबेट नहीं करेंगे कि हमको तो हमारे माँ बाप ने बताया क्या धर्म अपनाना है, बट वो भी जो अगर हम फर्स्ट कॉज पे जाओ, उससे पहले, उससे पहले, उससे पहले उनके माँ बाप, उनके माँ बाप, उनके माँ बाप, कहीं से तो शुरू हुआ अगर रिलीजियस कम्युनिटी। दो लोग आए, फिर चार लोग आए, और वो चार आठ लाए, सोलह लाए, कंपाउंडिंग इफेक्ट, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, जो स्नोबॉल इफेक्ट बोलते हैं। तो हम खाली हैं तो ढूंढते हैं, हम बढ़ना नहीं चाहते, लेकिन हमें मजबूरी में हर्ड मेंटालिटी का पार्ट बनना पड़ता है। हर्ड मेंटालिटी मेरा कॉन्सेप्ट नहीं है, उसके बारे में बात करेंगे फ्रेडरिक नीचा जब आएगा तब उसके बारे में बात करेंगे कि क्या उसके बारे में बात हुई, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मैं हाईलाइट कर देता हूँ, जैसे कि आगे बढ़ते हुए कि भैया बिल्डिंग्स ब्लो अप कर दी, टाइलर डर्डन का कैरेक्टर यहाँ पे आ गया पूरी तरीके से। इसमें साइकोलॉजी में नहीं घुसेंगे कैसे ऑल्टर ईगो थी, जो एडवर्ड नॉर्टन जो द नरेटर था उसने क्या कैनवस पेंट किया, बताओ क्या कैनवस पेंट किया? उसने कैनवस पेंट किया टाइलर डर्डन, टाइलर डर्डन के फॉर्म में उसने कैनवस पेंट किया, बहुत तगड़ा कैनवस। ऑल्टर ईगो जो जो एडवर्ड नॉर्टन नहीं बन पाता था वो वो बनने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे क्या करता है बनने के बाद, तो बिलीफ सिस्टम्स के ऊपर अब हम आते हुए ये बात करेंगे कि बिल्डिंग्स ब्लो करनी शुरू कर दी, कंज्यूमरिज्म, कैपिटलिज्म, टाइलर डर्डन लंबी लंबी स्पीचेस दे रहे हैं, बिल्डिंगें उड़ाने लग गए, बम्स उड़ाने लग गए। इसका क्या मतलब हुआ? इसको अगर फिलोसफिकली देखो तो शैटरिंग ऑफ बिलीफ सिस्टम्स।
जब तुम एब्जर्डिटी को एम्ब्रेस कर लोगे तो बिलीफ सिस्टम्स टूटने तुम्हारे शुरू हो जाएंगे, इधर उधर, ये ऐसे होना चाहिए, ये वैसे होना चाहिए, ये वहम है, ये टोटके हैं, ये नुस्खे हैं, धर्म में ये होता है, ये हमारा कल्चर है, सब बिलीफ सिस्टम टूटना शुरू हो जाता है, उड़ना, बम ब्लास्ट होना शुरू हो जाता है। वही यहाँ पे इन्होंने दिखाने की कोशिश करी है। The bombs that he makes can make up for the radical ideas which is used to blow up traditional concept. जो बॉम्ब है एक तरीके से सिग्निफाई कर रहे हैं रेडिकल आइडियाज, जैसे तुम्हारे दिमाग में आया रेडिकल आइडिया, रेडिकल मतलब जो दुनिया हिला के रख दे, जो सब कुछ बदल के रख दे, जिस कॉन्सेप्ट को हम जैसे सोचते थे वैसा, मतलब उसके एकदम उलट है। अब यहाँ पे हम आते हैं एक फिलोसफर पे जिनका नाम है फ्रेडरिक विल्हेम नीचा। फ्रेडरिक नीचा, जिसने नहीं सुना है, बहुत इंपॉर्टेंट, फिल्मों में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। उनका एक फेमस डायलॉग है, ये जर्मन फिलोसफर है, एल्बर्ट कामू फ्रेंच फिलोसफर थे। और फ्रेडरिक नीचा का एक बहुत इंपॉर्टेंट कोट है, God is dead, God remains dead because we have killed him. आगे है how shall we comfort ourselves, ये ये वो वो हम बना रखा है वीडियो, उसके ऊपर जाओ कि हम अपने में शांति कैसे ढूंढेंगे जब भगवान गॉड का कॉन्सेप्ट खत्म कर दिया हमने। तो फ्रेडरिक नीचा ने इसके ऊपर कहा। अब यहाँ पे हम लोग फ्रेडरिक नीचा के नाहिलिज्म और गॉड is dead के बारे में बात करते हैं, क्योंकि जब बिलीफ सिस्टम शैटर होता है, जिसके ऊपर भी लेक्चर है nihilism explained by an existentialist, जाके देख लो, बिलीफ सिस्टम शैटर होता है तुम्हारा, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता है क्या होता है? नाहिलिज्म आ जाता है। बिलीफ सिस्टम हटा, वॉइड क्रिएट हुआ, नाहिलिज्म आ गया। वो वॉइड ही वैसे तो नाहिलिज्म है, बट कॉन्सेप्ट जो है वो नाहिलिज्म आ गया, बिलीफ सिस्टम। अब जो गॉड is dead का कॉन्सेप्ट था वो थोड़ा सा यहाँ पे अगर हम समझाते हुए चले कि नीचा का जो रेडिकल आइडिया था गॉड is dead, वो, वो क्या यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा था, कैसे टाइलर डर्डन का कैरेक्टर उससे बाहर निकलने की, उस, उसको अपना के बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। Not God is dead, but Tyler Durden ने कैसे नाहिलिज्म के वॉइड को फिल किया। ठीक है, टाइलर डर्डन एक नाहिलिस्टिक कॉन्सेप्ट था एडवर्ड नॉर्टन जो नरेटर की लाइफ में, और कैसे हुआ वो, उसके बारे में बात करते हैं। Nietzsche's God is dead statement reflects the decline in the influence of religious and moral authority in the society, particularly in the face of modernization and secularism. Nietzsche ये नहीं कह रहे कि गॉड सही में मर गया, गॉड खत्म हो गया, वो ये कह रहे कि चूंकि हमने टेक्नोलॉजी, साइंस, मॉडर्नाइजेशन, ठीक है, मॉडर्न इन्फ्लुएंस, सेकुलरिज्म कि सब एक हैं, अपना लिया तो गॉड खत्म हो गया, तुमने खुद ही खत्म कर दिया ना। तुम फोन इस्तेमाल कर रहे हो, तुम टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हो, तुम्हें ज़रूरत ही नहीं, तुम्हें ज़रूरत ही नहीं। जैसे तुम पहले दुआ करते थे कि भाई मैं जो खत भेज रहा हूँ सही सलामत पहुँच जाए, किससे दुआ करते थे? गॉड से। मैं अपने लवर को भेज रहा हूँ खत, भैया वो सही सलामत पहुँच जाए। लेकिन पहले तो दुआ करते थे, अब क्या करोगे भैया, अब तो फोन है, मैसेज दबाया पहुंच गया, गॉड का कॉन्सेप्ट ही खत्म, वहां पे हमने दुआ मांगनी छोड़ दी। 24 घंटे में से कितने घंटे हम याद करते हैं गॉड को? तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है हम खुद गॉड को अपने हाथों से मार रहे हैं। कौन उसका खून हटाएगा? Who will wipe this blood off of our hands? क्या करेंगे हम?
It signifies a significant shift away from tradi- traditional values and the belief in divine moral order that once guided human behavior. जैसे कि Fight Club में भी हो रहा था कि तुम्हारा सेट ऑफ रूल्स है, ऑफिस जाना है, खरीदना है सामान, कंज्यूमरिज्म, कैपिटलिज्म, एक लाइफ बितानी है, उसको तुमने पूरी तरीके से हट, वो ट्रेडिशनल सिस्टम है। हमारे भी सोसाइटी में क्या है, जॉब करनी है, शादी करनी है, बच्चे करने हैं, बच्चों को पढ़ाना है, तुम बुढ़े हो जाओगे, निकल लोगे। वो पता नहीं रील्स में तुम लोगों ने वो एक मिनट का माचिस वाला वीडियो देखा होगा कि नहीं, वो एक माचिस वाला वीडियो है ना, एक मिनट वाला, जिसमें वो माचिस ऐसे जलती है, बच्चा पैदा होता है, ऐसे बुढ़ा होता है, और वो दस पाँच छः सेकंड, एक मिनट तो नहीं है, पाँच दस सेकंड में वो माचिस खत्म। तो वही वाला कॉन्सेप्ट है, ट्रेडिशनल फॉलो करो। अब टाइलर डर्डन क्या करता है, उसके अगेंस्ट जाने की कोशिश करता है, ठीक है। और नीचे ने डेथ ऑफ गॉड क्यों कहा, क्यों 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 बिलीव करते थे death of God Nietzsche? Because it would be important to re-evaluate moral systems, जो कि टाइलर डर्डन ने किया, हटा दिया ट्रेडिशनल सिस्टम, कंज्यूमरिज्म, कैपिटलिज्म या जो भी कह लो, कि हम ऐसे नहीं करेंगे, हम Fight Club बनाएंगे, हमारा Fight Club है, हम मॉरल, हम मोरालिटी को वापस से लिखेंगे, रीराइट करेंगे मोरालिटी, ऐसी लिखेंगे मोरालिटी। मोरालिटी मतलब क्या सही है क्या गलत है, इतना समझ लो, जो philosophy नहीं जानता, बहुत डेप्थ है। एथिक्स भी वैसे आता है, दोनों के बीच में डिफरेंस बताया हुआ है दूसरे वीडियोस में, एक बार देख लेना। हाँ, मोरालिटी इंडिविजुअल के ऊपर ज़्यादा आती है, एथिक्स सोसाइटी और कल्चरल ड्रिवन ज़्यादा है। मोरालिटी की क्या सही है, मेरे, मेरे, मेरा, मेरी जिम्मेवारी क्या है कि मैं क्या सही है क्या गलत है। किसी गरीब को पैसे देना सही है, अब एथिक्स नहीं है, एथिक्स मतलब किसी को मारना काटना, क्या वो सही है क्या वो गलत है, अपनी जान लेना क्या सही है क्या गलत है, लेकिन किसी गरीब को पैसे देना वो तुम्हारी मोरालिटी है, नहीं दोगे तो कुछ नुकसान नहीं होगा, लेकिन देना चाहिए, है ना। तो ये सब चीज़ें तो टाइलर डर्डन ने भी यही किया, भाई अपना Fight Club बनाएंगे, अपनी philosophy बनाएंगे, अपना कॉन्सेप्ट बनाएंगे। नीचा ने एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दिया जिसके पीछे बहुत डार्क हिस्ट्री भी है, बट नीचा ने कॉन्सेप्ट दिया सुपरमैन का, जिसको वो जर्मन में बोलते थे Übermensch. Tyler Durden was an Übermensch for Edward Norton, for the narrator. Übermensch एक ऐसा, ऐसा जीव, ऐसा इंसान का इवॉल्व्ड रूप है, समझ लो इंसान का इवॉल्व्ड रूप है। जितना एक बंदर और एक इंसान की इंटेलिजेंस और एथिक्स मॉरल्स में फर्क है, उतना एक इंसान और एक ऊबरमेंच के एथिक्स मॉरल्स में डिफरेंस है। ऊबरमेंच ऊपर उठ चुका है, वो सुपरमैन ऊपर, वो सुपरमैन नहीं, वो उठाने उठाने वाला जो बाहर निकल चुका है स्लेव मोरालिटी से, जो बाहर निकल चुका है। लेकिन इसका गलत इस्तेमाल हिटलर ने किया था अगेंस्ट, तभी नीचा का नाम थोड़ा ख़राब है। नीचा बताना चाहते थे कि ऊपर उठो स्लेव मोरालिटी से, ये नहीं मार दो। हिटलर ने मारना शुरू कर दिया, जूस को मारना शुरू कर दिया बुरी बुरी तरीके से, जो कि गलत किया। ऊबरमेंच का कॉन्सेप्ट ही रेप्लिकेट किया। एक अपने लिए कैंपेन भी बनाया था हिटलर ने, मूवी बनाई थी कि जिसमें हिटलर की प्लेन नीचे उतर रही है बादलों से। जैसे कि ऊबरमेंच का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ था the spoke ज़रथुस्त्रा जो किताब है, ये या दस पे एक ज़राथुस्त्र, फ्रेडरिक नीचा की किताब है, उसमें ज़राथुस्त्र ऊपर से पहाड़ों से नीचे उतरते हैं लोगों को इनलाइटन करने के लिए कि ऊबरमैन अपनाओ, सुपरमैन बनो, बट लोग रेडी नहीं थे। तो ये ज़रा हिल रहा है कैमरा, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब नाइलिज्म, जो तुम्हारा Fight Club में नाइलिज्म का कॉन्सेप्ट यूज हुआ था, उस पर इन्होंने ये कहा कि नाइलिज्म और नीचा, फ्रेडरिक नीचा को मिलाया जाता, but Friedrich Nietzsche was, was never in support of nihilism. उन्होंने ये कहा चूंकि इंसानों ने, लोगों ने गॉड को खुद अपने हाथों से मार दिया है, God is dead, so there is no moral system, everything has shattered, कुछ बचा ही नहीं, सब टूट गया। जैसे एक कांच का टुकड़ा टूट, कांच टूट जाता है, टुकड़े टुकड़े हो जाता है, वहां क्या आएगा? नाइलिज्म आएगा। कांच टूटेगा क्या आएगा? आंधी आएगी, तूफान आएगा, केओस आएगा, बंदर कबूतर सब घुस जाएंगे अंदर। कांच होना जरूरी है ना, कांच तो हट गया, अब सब कुछ आ रहा है अंदर। क्या है वो? वही है तूफान। अरे भाई मॉरल सिस्टम खत्म हो गया, तूफान तूफान, ठीक है। तो ट्रेडिशनल मॉरल सिस्टम डिक्लाइन हो गया with the death of God. Tyler Durden उसका कैसे इस्तेमाल करता है, आगे बात करते हैं। तो टाइलर डर्डन उसका ऐसे इस्तेमाल करता है कि टाइलर डर्डन जैसे अगर फॉर एग्जांपल नीचा क्रिश्चियनिटी के कॉन्सेप्ट से बहुत चिढ़ते थे, टाइलर डर्डन कंज्यूमरिज्म और कैपिटलिज्म के कॉन्सेप्ट से बहुत ज़्यादा चिढ़ता था, उसको तोड़ने की कोशिश करता था। अब जहाँ पे कंज्यूमरिज्म कैपिटलिज्म आता है वहां कार्ल मार्क्स कैसे नहीं आ सकते भाई, मार्क्स बाबा कैसे नहीं आ सकते। पहले तो हम कंज्यूमरिज्म और कैपिटलिज्म के बीच में डिफरेंस समझ लेते हैं। कंज्यूमरिज्म मतलब कि प्रोडक्ट खरीद के इस्तेमाल करना, एज अ कंज्यूमर उसको यूज करना, और कैपिटलिज्म जो उस कंज्यूमरिज्म को प्रोपेल करता है या फैसिलिटेट करता है। चूंकि कंज्यूमर कंज्यूम करना चाहता है तो कैपिटलिस्टिक जो सोसाइटीज़ होती हैं, कैपिटलिस्टिक जो कंपनीज होती हैं या कैपिटलिस्टिक आइडियोलॉजी के लोग होते हैं, वो प्रोड्यूस करते हैं। तो दोनों एक दूसरे के साथ चलते हैं। कैपिटलिस्टिक किसी कंपनी ने कुछ लॉन्च किया, एक कंपनी का एग्जांपल लेता है, एप्पल ने कुछ लॉन्च किया, बहुत महंगा है, बहुत बेकार है, लोग गाली दे रहे हैं, लेकिन फिर भी खरीद रहे हैं, फिर भी खरीद रहे हैं कि देखो भाई जिसको गाली पड़ रही थी वही मैंने प्रोडक्ट खरीदा, तो बड़ा महंगा है, बड़ा महंगा, अरे तू तो अमीर है, तू तो अमीर है, सैटिस कंज्यूमरिज्म। फिर एप्पल और रिलीज करता है, अगर लोग लेना छोड़ दें तो एप्पल रहेगा, खत्म हो जाएगा। वर्ल्ड्स मोस्ट कितना 2.2 ट्रिलियन 3 ट्रिलियन पता नहीं कितना डॉलर्स पे वैल्यूएड है, खत्म, वैल्यू, वैल्यूएशन खत्म। वैल्यू तो कंज्यूमर देता है ना, कैपिटलिज्म को वैल्यू कंज्यूमर देता है, ठीक है ना। हमारी डिमांड पे सप्लाई आता है, जिसको कैपिटलिज्म और कंज्यूमरिज्म बोलते हैं। अब मार्क्स के ऊपर हम लोग वीडियोस लाएंगे, अभी तक मैं लाया नहीं हूं, बट मार्क्स ने कुछ कॉन्सेप्ट दिए, जैसे कंज्यूमरिज्म, कंज्यूमरिज्म इन कैपिटलिज्म, जिसके ऊपर टाइलर डर्डन ने भी बात करी, लेकिन मैं चूंकि philosophy है तो समझाऊंगा कि प्रॉफिट ड्रिवन इकोनॉमी जो होती है कि कंज्यूमरिज्म और कैपिटलिज्म दोनों इंटरलिंक्ड होता है। जिस जिस कंट्री में जितना कंज्यूमर है उतना उस कंट्री का प्रॉफिट है, ठीक है। उस कंट्री में गरीबी भी होगी जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, बट कंज्यूमरिज्म कैपिटलिज्म का कहीं ना कहीं एक, एक सबसेट है, एंड वाइस वर्सा। भाई मांगोगे तभी तो दिया जाएगा, और दिया जाएगा तो लोगे, वही कॉन्सेप्ट है। फिर है कमोडिटी फेटिशिज्म। इन्होंने ये टर्म कॉइन किया, एक, एक, एक टर्म बनाया कमोडिटी फेटिशिज्म। फेटिश होना, किसी भी चीज़ का एक फैंटेसाइज, एक, एक अजीब तरीके की फैंटेसी होना। उन्होंने इसको डिस्क्राइब किया कि how people attribute value to products beyond a utility, contribute to, contributing to consumer culture. Apple 8 आया, 9 आया, 10 आया, 12, ज़्यादा फर्क नहीं है, फेटिश है कि भाई लेना भाई एप्पल का प्रोडक्ट होना चाहिए, एप्पल का प्रोडक्ट। एप्पल के लैपटॉप में क्या फ़र्क आता है, ज़्यादा ज़्यादा क्या फ़र्क आता है एप्पल, एप्पल के लैपटॉप्स में? एक में ग्लोइंग लोगो, एक में ग्लोइंग लोगो नहीं है। एक में वो खोलो लाइट जलती है, जो मेरे पिछले लेक्चर में वो वाला लैपटॉप था, एक में नहीं है। तो हमें फीटिश है, एप्पल का लैपटॉप होना चाहिए भाई, फंक्शन सबका सेम है। यहाँ पे जो इन्होंने यूज़ किया है कि बियॉन्ड ए यूटिलिटी। अब क्रिश्चियन डियोर, लुई विटॉन ये बैग्स देते हैं, क्या है इनके बैग में? नॉर्मल यहीं बांग्लादेश वगैरह से बनता होगा वो बैग, हज़ार बारह सौ दो हज़ार का बनता होगा, कितने में बेचते हैं? दो दो लाख में बेचते हैं। कितना वन थाउजेंड परसेंट प्रॉफिट मार्जिन से, से भी ज़्यादा। तो समझ रहे हो ना तुम मेरी बात? तो एक फीटिश है कि चाहिए। फिर है कि एक एलियनेशन क्रिएट कर देता। अब यहाँ पे एलियनेशन मतलब क्या है? एक तो हमने एल्बर्ट कामू वाला एलियनेशन पढ़ा था कि तुम एब्जर्ड, एब्जर्डिटी को एम्ब्रेस करोगे तो एलियनेट हो जाओगे ट्रेडिशनल सिस्टम से। यहाँ एलियनेशन का मतलब ये है कि कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में जनता एलियनेट हो जाती है जो जनता उस प्रोडक्ट को बना रही है। अब क्रिश्चियन डियोर का बैग खुद ही नहीं रख सकता वो जो बना रहा है, लेबर जो बना रहा है, तो एक्सप्लॉइट कौन हो रहा है at the end of the labour, और उसको उसका प्राइस भी नहीं मिल रहा। इतनी मेहनत कर रहा है, कंपनी कितने रख रही है? 2 लाख रख रही है अपने पास, ये कितना बना है? 2000, वन लाख नाइन्टी एट थाउजेंड का प्रॉफिट किसके पास गया? कंपनी के पास। वो हिडन चार्ज वो हटाओ, शिपिंग वगैरह ये सब हटाओ, ठीक है, लेकिन किसके पास गया? मार्केटिंग हटाओ, गया ना कंपनी के पास। बस यही है। तो लेबर डिस्कनेक्ट हो जाता है अपने ही बनाए हुए प्रोडक्ट से, एलियनेट हो जाता है, फील ही नहीं कर पाता वो प्रोडक्ट, बस बना रहा है, बना रहा है, बना रहा है, एक मशीन की तरह बनाए चले जा रहा है। फिर आया class division. Consumerism widens class division with the capitalistic class benefiting from working class consumption and debt, है ना। क्या होता है? ऑब्वियस ही बात है भाई, इसके पास प्राडा का बैग है, प्राडा वाला, ये इसके पास प्राडा गुची इन लोगों का चश्मा है, हमारे पास तो नहीं है भाई, रेमंड्स का है हमारे पास तो, हमारे पास तो सस्ता वाला है लोकल, ये दिल्ली में सरोजनी मार्केट लाजपत नगर से ले लिया।
क्लास वाइडन करता है, क्लास वाइडन करता है, डिफरेंसेस क्रिएट करता है, उसके बारे में बात करी। फिर इन्होंने कैपिटलिज्म के ऊपर एक क्रिटिक दिया। इन्होंने कहा Marx Marx saw consumerism as a symptom of capitalism's profit focused nature and advocated for a more equitable society, जो कि बात करते थे हम मार्क्स का कम्युनिज्म भी लाएंगे, उसमें बात करेंगे कि इक्वालिटी होनी चाहिए, सिर्फ मेल फीमेल की एगैलिटेरियन सोसाइटी नहीं होनी चाहिए, एक यूटोपियन सोसाइटी होनी चाहिए। यूटोपिया की शुरुआत होती है तुम्हारे equal pay equal wages, not सिर्फ मेल फीमेल जो कि एगैलिटेरियन सोसाइटी होती है, इक्वल पे इक्वल वेजेस, इस तरीके का कॉन्सेप्ट। तो इसलिए कैपिटलिज्म को क्रिटिक करते हैं क्योंकि एक ही के पास सारा फंड्स जा रहा है, एक ही कंपनी सब कमा रही है, एक ही कंपनी सब चूस रही है और सब लोग खोखले पड़ जा रहे हैं। अब क्या है, यहाँ पे एक और फिलोसफर आते हैं मिशेल फोको। तो मिशेल फोको ने भी बात करी कंज्यूमरिज्म कैपिटलिज्म, बट मैंने उनके ऊपर ज़्यादा पढ़ाई करी नहीं है, ना मैंने रिसर्च करी है, तो मैं उनके ऊपर हवा में तीर मारूंगा नहीं, ठीक है। उनका थोड़ा और थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड philosophy है, है ना। मिशेल फोको वो भी फ्रेंच फिलोसफर थे, मार्क्स आपके जर्मन फिलोसफर थे। अब क्या है, हम आगे मूवी में प्रोग्रेस करते हैं कि भाई as we progress in the movie हमें क्या दिखता है कि मटीरियलिस्टिक पोजीशन से हट रहा है। टाइलर डर्डन या एडवर्ड नॉर्टन जो द नरेटर का कैरेक्टर है वो मटीरियलिस्टिक पोजीशन से हट रहा है। Fight Club का हर मेंबर हट रहा है मटीरियलिस्टिक पोजीशन से। इसमें एक बहुत तगड़ी philosophy आती है जिसको बोलते हैं सिनिसिज्म। डायोनिसिस की philosophy है, डायोनाइसिस, डायोनिसिस जो भी बोलना चाहते हो आप, डायोनिसिस की philosophy है ये सिनिसिज्म। कुत्तों की philosophy बोला जाता है इसको, असली कुत्ते जो कहलाते हैं, मतलब नेगेटिव टर्म में कुत्ते नहीं, बट स्ट्रेट फॉरवर्ड, मुंह फट, एक्सप्लिसिट, एकदम एथिस्टिक philosophy जो है यही है, जो जीना है, जो मजे लेना है यहीं ले लो, कहीं कुछ नहीं होने वाला। जो कि डायोन डायोनिसिस का ये था, कहीं पे भी पब्लिक में मूतना शुरू कर देता था वो बंदा। अलेक्जेंडर ग्रेट के मुंह पे बेइज्जती करते, अलेक्जेंडर ग्रेट आया उसको वो करने, एक बैरल सा था उसमें सोता था डायोनिसिस, गरीबी में रहता था। अलेक्जेंडर द ग्रेट सोचो, वर्ल्ड का one of the biggest conquerors, Genghis Genghis Khan, Alexander the Great, वो खड़ा है बोल रहे हैं मैं आपको मैं आपको आपको मैं, मैं आप मेरे आइडल हो, खड़ा होके बोल रहा है अलेक्जेंडर, वो बोल रहा है डायोनिसिस अरे हटना यार, धूप छेक रहा है तू मेरी। उसको फर्क ही नहीं, घंटा फर्क नहीं पड़ रहा कौन खड़ा है कौन नहीं खड़ा है। एकदम ट्रू डॉग मेंटालिटी। मैंने उस पर भी, सब पे लेक्चर है, उस पर भी लेक्चर बना रखा है। जैसे कि एक सीन आता है जिसमें टाइलर डर्डन मूत रहा होता है, ठीक है, किसी बर्तन या किसी उसमें मूत रहा होता है, वो भी डायोनिसिस भी कहीं पे भी मूतना, तो वहां से कुछ उठाया है। अब क्या है, कैसे ये Fight Club से मिलती है कि भाई रिजेक्टिंग रिजेक्टिंग कंज्यूमरिज्म जो Fight Club में है कि कैरेक्टर रेबल कर रहे हैं, हट रहे हैं, डिटैच हो रहे हैं।
ठीक है, हम नहीं फॉलो करेंगे जो सब कुछ कर रहे हैं, सो जो सब लोग कर रहे हैं, जो कि सिनिसिज्म और डायनासिस जैसे फिलोसफर्स का कॉन्सेप्ट है, जो सब कर रहे हैं हम करेंगे ही नहीं भाई, लोग ये कर रहे हैं हम नहीं करेंगे, हम कुछ और करेंगे, हम करेंगे नहीं, हम डिटैच हो जाएंगे। फिर है going back to basic desires, ठीक है, the Fight Club helps them get in touch with their basic feelings and wants like eating and fighting. जैसे कि खा रहे हैं, पी रहे हैं, मुक्काबाजी, लड़ रहे हैं, basic animalistic desires, baser instincts जिसको बोलते हैं। सिनिसिज्म का भी यही कॉन्सेप्ट था, बेसर फीलिंग्स, सेक्सुअल फीलिंग्स, खाना पीना जीना ऐश करना, पूरी तरीके से हीडोनिज्म। यहाँ है जो है, आगे के बारे में मत सोचो, यही है जो है, वो भी हम देखने को मिलते हैं। फिर है giving up stuff. As the story goes on, ठीक है, the characters decide they don't need a lot of things and choose to live more simply like the ancient cynics who believed in simply living, living simply. Basic life है, बेसिकली बेसिक्स में रहो, कोई बहुत लैविश ज़रूरत नहीं है। जैसे कि तुमने देखा टाइलर डर्डन का घर देखा था जहाँ पे वो बम बम बनाता था, कैसा था, बेसिक, फटा सब सोफा, चूता पानी, कुछ नहीं है, पेंट उखड़ रहा है, बेसिक बेसर लिविंग, पूरा सिनिसिज्म का कॉन्सेप्ट है। फिर है ब्रेकिंग द रूल्स, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, Fight Club के रूल्स सबको पता है। The characters action in the movie go against what most people think is right, which is a lot like what the cynics did by not following society's rule. सबसे इंपॉर्टेंट सोसाइटी के रूल होते थे कि रूल्स नहीं ब्रेक करने हैं, लेकिन Fight Club हर रूल ब्रेक कर रहा है। फिर है सिनिसिज्म का कॉन्सेप्ट है फाइंडिंग देमसेल्व्स, अपने आप को ढूंढना। The characters that the characters try to understand themselves better and do what they want, which is a bit like Dionysian philosophy, which says embracing your inner desire. अपने इनर डिजायर को एम्ब्रेस करो, डरो मत उससे, मुक्काबाजी कर रहे हो करो, डरो मत, भागो मत। कितने मिनट का हो गया, आधे घंटे का हो गया, भागो मत, अरे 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 ये अरे वो, एम्ब्रेस करो उस चीज को, पकड़ो, खुश महसूस करो, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं कि भाई उस कैरेक्टर को एक सेंस ऑफ सेल्फ डिस्कवरी मिल जाता है और अपने एग्जिस्टेंस को एक मीनिंग देने की कोशिश करता है वो कैरेक्टर, एक सेल्फ डिस्कवरी, जो कि सेल्फ डिस्कवरी और ट्रू और being authentic to yourself, अपने से सच्चा, अपने आप में सत्य होना, वो एग्जिस्टेंशियलिज्म, एग्जिस्टेंशियलिज्म अस्तित्ववाद का कॉन्सेप्ट है, अस्तित्ववादों का कॉन्सेप्ट है। और एक फिलोसफर है Jean Paul Sartre, again French philosopher, French और फ्रांस और Germany, specifically Greek, French, German, Roman, ये फिलोसफर बहुत तगड़े थे, है ना। तो इन लोगों की philosophy बहुत तगड़ी रही है। अब सार्त्र, जॉन पॉल सार्त्र एक फ्रेंच फिलोसफर है ना, उन्होंने नोबेल प्राइज भी लेने से मना कर दिया था कि भाई कैपिटलिस्टिक सोसाइटी क्योंकि नोबेल प्राइज को फंड करती है, मुझे नहीं चाहिए ऐसी सोसाइटी। यूएस वगैरह तो बड़ा चिढ़ते थे, primary fund, fund provider US, Nobel prize, Nobel committee का। अब सार्त्र ने ये कहा कि फ्रीडम और चॉइस होनी चाहिए तुम्हारे पास, सबसे इंपॉर्टेंट चीज एग्जिस्टेंशियलिज्म में।
चूंकि कुछ है ही नहीं, कोई इनहेरेंट मीनिंग नहीं है, तो अपनी फ्रीडम एंड चॉइस होनी चाहिए। भैया नीचे आए, फ्रेडरिक नीचे ने सिंपली कहा कि भाई God is dead, moral systems have collapsed, कुछ नहीं बचा है, नाइलिज्म आने वाला है, कैसे बचोगे। उनके काम को आगे बढ़ाया सोल्यूशन देते हुए तुम्हारे क्या नाम है इनका, साख्त है, तुम्हारे कामू आए, तुम्हारे फोको आए, ठीक है, मिचेल फोको आए, मार्क्स भी आए कहीं ना कहीं, जो कि एक सोसाइटल मैक्रो लेवल पे कॉन्सेप्ट देने की कोशिश कर रहे थे। सार्त्र वगैरह तो इंडिविजुअल रोमांटिक लेवल पे, अपने एक इंडिविजुअल लेवल पे देने की कोशिश कर रहे थे ना, रोमांटिक फिलोसफीज में थोड़ा बहुत इनका शुमान आ जाता है। अब क्या है कि कैरेक्टर्स ने अपना भाई खुद चॉइसेस किया, अपना, अपना पर्सनल फ्रीडम चूज करके भाई हम Fight Club का हिस्सा बनेंगे, जो कि अपने में एक मूवमेंट है, वो अलग कॉन्सेप्ट हो गया, वो कॉन्ट्राडिक्टरी और पैराडॉक्सिकल कॉन्सेप्ट हो गया कि भाई तुम एक तरफ से हट रहे हो एक ग्रुप से कि हम झुंड नहीं फॉलो करेंगे, अपना एक झुंड बना रहे हो, ठीक है, लेकिन उन्होंने अपना एक ट्रू, अपना ऑथेंटिक, एटलीस्ट वो ऑथेंटिक तो हैं, एटलीस्ट ज़बरदस्ती तो नहीं घुस रहे, खुद का खुद से बना रहे हैं, ठीक है, फ्रीडम एंड चॉइस। फिर जो कि हमने बात करी being true to yourself, ठीक है, सबसे important being true to yourself, कि अपने आप और अपने डिजायर्स में ऑथेंटिक रहो, क्या चाहिए वो तुम्हें आंखों के सामने विजन और गोल पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए, वो कहा इन्होंने। उसके बाद इन्होंने कहा कि नो वे आउट, जैसे Fight Club में है, Fight Club illustrates how choices can lead to feeling trapped, similar to Sartre no exit. कोई एग्जिट नहीं है, there is no way out. जैसे एक बार Fight Club में आ गए, घुस गए, फंस गए, आ गए, बाहर नहीं निकल सकते भैया, अपने में एक लूप होल है। फिर एक टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि कैरेक्टर्स Fight Club के खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद से लेते थे, किसी और पे नहीं डाल देते थे, जिसको बोलते हैं बैड फेथ, जैसे धर्म में होता है, अरे यार ये हुआ ऊपर वाले की मर्जी होगी इसलिए हुआ, बैड फेथ ऊपर वाले पे डाल दिया, बुरा बुरा भरोसा, गलत भरोसा, ऐसा भी भरोसा क्या कि तुम अपने को ही बच जाओ, हर चीज से बच जाओ, शील्ड ले लो। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेना जो कैरेक्टर्स ले रहे थे, किसी और पे नहीं डाल रहे थे, इसकी वजह से, इसकी स्टार्टिंग में था बट जैसे जैसे मूवी में मूव कर, इसकी वजह से सोसाइटी ऐसी है, कंज्यूमरिज्म, कैपिटलिज्म, Tyler Durden कह रहा है, बाद में उसने खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, खुद के एक्शंस की। फिर अगेन इन्होंने कहा लाइफ्स एब्सर्डिटी, सार्त्र ने कहा कि Fight Club prompts viewers to ponder the meaning of life much as Sartre did in his philosophy. और Fight Club में एक, एक फिलोसफिकल बहुत बड़ा, अ, कॉन्सेप्ट है जो कि ग्रीक प्लेटो एरिस्टोटल के टाइम से चलता आ रहा है, वो है कि तो वो लोग ये कहते थे कि भाई एसेंस प्रीसीड्स एग्जिस्टेंस, ठीक है, पहले एक एसेंस होता है, हर चीज़ का एक इनहेरेंट एसेंस होता है, वो एसेंस होने के बाद एग्जिस्टेंस आती है। मतलब कि भाई जैसे तो उस टाइम पे गॉड का कॉन्सेप्ट होता था कि गॉड एक एसेंस है, गॉडली एक एसेंस है, उसके बाद उसने सोचा कि हम बनाएंगे, फिर एग्जिस्टेंस आई, ठीक है। लेकिन सार्त्र ने कहा नहीं भैया, एग्जिस्टेंस प्रीसीड एसेंस, पहले एग्जिस्टेंस होती है, पहले एग्जिस्ट करना जरूरी है, तभी तो एसेंस होगे।
भाई आइडिया से कोई चीज़ थोड़ी, कोई इंसान का कॉन्सेप्ट ले, आइडिया से थोड़ी आ जाएगा। पहले इंसान एग्जिस्ट करेगा तभी तो मीनिंग देगा। मीनिंग से मीनिंग कैसे निकालोगे? पहले एग्जिस्ट तो करोगे तभी तो मीनिंग दोगे। एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस, अपने जो मीनिंग दे रहे हो वो एसेंस है। Fight Club का एसेंस क्या है? कंज्यूमरिज्म से के खिलाफ, कैपिटलिज्म के खिलाफ जाना, अपनी आवाज़ उठाना, है ना। तो ये था लेक्चर होपफुली, और ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था Fight Club के ऊपर, philosophy उसकी किस तरीके से Fight Club घुसेड़ने की कोशिश करता है फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट्स को। अपने लेक्चर सजेशन नीचे डालना, रिकमेंड करना क्या चाहिए, जिसको लगता है कि पहले से किसी ने डाल दिया लेक्चर नीचे उस पर लाइक कर देना तो मुझे पता रहेगा। जैसे इस पर सबसे ज़्यादा लाइक्स आए थे पिछले वीडियो में एब्सर्डिज्म वाले पे, तो मैंने इसी के ऊपर बनाया। होपफुली अच्छे लेक्चर सजेशन, तो मूवी के ज़्यादा मत देना भाई, मूवी चैनल नहीं बनाना चाहता, फिलोसफिकल, ठीक है ना। तब तक के लिए, है ना। और, और बहुत लोग बोल रहे हैं कि वेदांता के ऊपर लाओ आ, और तुम्हारे इंडियन philosophy पे लाओ, तो मैं ये बता दूं कि यार लोग ना बहुत टची हैं, कुछ भी चीज़ मैं बोलने की कोशिश करता हूँ उसको पकड़ के ज़बरदस्ती बाल की खाल उखाड़ना शुरू कर देते हैं, philosophy को philosophy की तरह नहीं देखते, धर्म से जोड़ना शुरू कर देते हैं, अपने बायसनेस ले आते हैं। तो शायद ही मैं बनाऊँ उन सब टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस, क्योंकि उस पर तुम कितनी रिसर्च कर लो लोग बाल की खाल उखाड़ते हैं, इसलिए धार्मिक चीज़ों से रिलेटेड कमी बनाओ उतना अच्छा, ठीक है। तो उसके अलावा कुछ है सजेशंस करना ज़रूर, वेस्टर्न philosophy में ये कोई झंझट नहीं होता, ज़्यादा सही है। और सबसे बड़ी बात, मेरा चैनल है जिसमें मैं अपने बिजनेस रिलेटेड चीज़ें डालता हूँ, what do I do for a living, और मैं क्या करता हूँ, कैसे मैं philosophy को एंटरप्रेन्योरशिप से मिलाता हूँ, तो वो देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चैनल है, जाके देख सकते हो। अभी तो कुछ पड़ा नहीं है उसमें, लेकिन अगर लोग इंटरेस्टेड होंगे तो और हम उसमें वीडियोस डालेंगे।